औरतों के बारे में तमाम stereotype समाज में चलते हैं। अगर वो कामकाजी हैं तो एक ख़ास तरह का stereotype उसके कैरेक्टर को लेके, उसकी वेशभूषा को लेकर, उसके उठने बैठने को लेके। अगर वो घरेलू घरेलू महिला है तो एक तरह का stereotype उसे लेकर चलता है। आ, या अगर विवाह से बाहर उसका कोई संबंध है तो उसको लेके कुछ stereotypes होंगे। अवेलेबल महिला वो किसी के भी साथ सो सकती है, इस तरह की बहुत सारे विचार उन महिलाओं के बारे में व्यक्त किए जाते हैं जो अपनी पसंद, अपनी चॉइस के कपड़े पहनना चाहती हैं और जीना चाहती हैं। लेकिन सोचने की बात यह है कि क्या कानून भी इस तरह की भेदभावपूर्ण भाषा और इस तरह के सामाजिक भेदभावपूर्ण व्यवहार के आधार पर कैटेगरीज बना सकता है? नमस्कार, टीसीएच पर मेरे शो feminism वाला एफ के इस एपिसोड में आपका बहुत स्वागत है। Chief justice of India doctor D Y Chandrachud ने अपनी कैप में एक और फेदर, एक और पंख लगा लिया है। सुप्रीम कोर्ट ने एक handbook on combating gender stereotypes निकाला है, जारी किया है। ये ऐसे शब्दों की सूची है जो जेंडर stereotype से लड़ने की कोशिश करती है, साथ ही उनका रिप्लेसमेंट भी सुझाती है। ऐसे तमाम शब्द जो आम बातचीत में महिलाओं के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं, अक्सर गाली की तरह, जैसे whore, slut, prostitute, seductress, keep, mistress, adulteress या फिर लूज कैरेक्टर। ये तमाम शब्द हमने कोर्ट की बहस में भी होते हुए देखे हैं। ऐसे बहुत सारे शब्द कई बार कोर्ट के वर्डिक्ट्स में भी शामिल हो जाते हैं और ऐसे समय पर ये शब्द समाज में एक अलग तरह का संदेश देते हैं, इनकी स्वीकार्यता को बढ़ाते हैं। इसी से जूझने के लिए, इसी को कॉम्बैट करने के लिए सुप्रीम कोर्ट ने ये एक सूची जारी की है जिसमें इन शब्दों का इस्तेमाल न करने की एक नसीहत तमाम अदालतों के जजों को दी गई है। ये तमाम ऐसे शब्द हैं जो एक मनुष्य पर लगाए गए विशेषण हैं, पितृसत्तात्मक हैं, अनजस्टिफाइड हैं, भेदभावपूर्ण हैं और अनकॉन्शियसली ही बहुत सारे stereotypes जजेस के की बातचीत में शामिल हो जाते हैं, हमारी तमाम लोगों की बातचीत में शामिल हो जाते हैं और जज भी किसी और दुनिया से नहीं आते, हमारी इसी दुनिया से, इसी समाज से जज भी बनकर निकलते हैं। और न चाहते हुए भी ऐसे बहुत सारे शब्द हमारी भाषा में, हमारी अभिव्यक्तियों में शामिल हो जाते हैं जिनके बारे में हमें लगता है कि वो नॉर्मल हैं, लेकिन उनकी गहराई में जाएं तो पता चलता है कि वो तमाम शब्द एक ख़ास तरह की सोच, एक ख़ास तरह के पूर्वाग्रहग्रस्त नज़रिए से निकल रहे हैं।
कोर्ट के फैसले असल में नज़ीर होते हैं समाज के लिए। कभी कानून समाज के आगे चलने का काम करता है और कभी सामाजिक आंदोलन कानूनों से आगे चलने का काम करते हैं। और कोर्ट के फैसले उदाहरण पेश करते हैं आम जनता के सामने, आम लोगों के सामने कि उन्हें किस तरह का कॉन्डक्ट करना चाहिए, किस तरह की भाषा इस्तेमाल होनी चाहिए। उदाहरण के लिए हम निर्भया के केस को लेते हैं। निर्भया के केस में एक वकील ने निर्भया के लिए कहा था कि ऐसी महिला, ऐसी लड़की अगर मेरी बहन हो तो मैं उसको जला देना पसंद करूँगा। ये बहुत अजीब बात थी कि एक लड़की के लूज़ कैरेक्टर पे ये ये टर्म कहाँ से आती है आप समझ सकते हैं, किस तरह की पूर्वाग्रहग्रस्त सोच से आती है। और ऐसा उस लड़की के लिए कहा गया कि अगर मेरी बहन होती तो मैं उसे जल, मैंने उसे जला दिया होता। आप सोच कर देखिए कि इसी तरह की भाषा जो आम नुक्कड़ों पे चाय पीते हुए या बहुत आम लोग बात करते हैं, अगर उसी भाषा में जज भी अपनी कोर्ट की कार्यवाही में बात करने लगे, वर्डिक्ट्स देने लगे, तो समाज में गलत संदेश जाता है। एक और उदाहरण इस हैंडबुक में शामिल किया गया है, पंजाब वर्सेस गुरमीत सिंह केस। इस केस में एक लड़की के लिए ये बार बार कहा गया दलील देते हुए कि अगर लड़की प्रोमिस्क्यूअस है, यानी कि उसके बहुत सारे लोगों से संबंध रहे हैं, तब भी उसे ना कहने का हक है। अगर इसे गौर से देखें तो आप समझ सकते हैं कि कोर्ट ने फैसला तो सही किया कि ना कहने का हक हर स्थिति में एक महिला को है, लेकिन इस वाक्य का जो पिछला हिस्सा है कि प्रोमिस्क्यूअस होने के बावजूद भी एक लड़की को ना कहने का हक है, ये एक तरह की जजमेंट एक लड़की के कैरेक्टर पर है, एक लड़की के चरित्र पर है। इसी तरह के सर्टिफिकेट समाज हमेशा औरतों को देता आया है। तो क्या कोर्ट का भी ये काम है कि वो इसी तरह के सर्टिफिकेट्स महिलाओं को दें, बजाय ये मानने कि वो मानने के कि वो केवल एक महिला है, वो एक स्त्री है और वो एक सामाजिक प्राणी है। उनके नाम के आगे उनके उनके चरित्र के ब्यौरे हमें नहीं देने चाहिए। जैसे ड्यूटीफुल वाइफ, ओबीडियंट वाइफ, या ये कहना कि एक पत्नी को वही करना चाहिए जो उसका पति कहता है। एक और ऐसे ही कोर्ट के फैसले का जिक्र इस हैंडबुक में किया गया है जो एक ऐसे केस के बारे में बताता है जहां एक पति अपनी पत्नी के प्रति ये शिकायत लेके कोर्ट में गया कि मैं छः बजे उठ जाता हूँ और ये सात बजे नाश्ता देती है और जैसा मैं कहता हूँ वैसे कपड़े ये नहीं पहनती है, तो ये मेरी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ जा रही है और इसलिए मुझे इसको पीटना पड़ता है। तो ये जो डोमेस्टिक वायलेंस का ये जो मामला था पूरा, इस पर कोर्ट ने बहुत सही जजमेंट दिया कि आ, मारना किसी भी तरह से पत्नी को जायज़ नहीं है। लेकिन जिस भाषा का इस्तेमाल कोर्ट ने किया उसमें कहा गया, as a devoted wife it was no doubt the wife's duty to get up before her husband. यानी एक सही फैसला देते हुए भी कोर्ट की भाषा में ये भेदभाव शामिल हो गया, ये stereotype शामिल हो गया कि पत्नी को पति से पहले उठना चाहिए और जैसा पति चाहे उसको वैसे कपड़े पहनने चाहिए। औरतों के बारे में तमाम stereotype समाज में चलते हैं। अगर वो कामकाजी हैं तो एक ख़ास तरह का stereotype उसके कैरेक्टर को लेके, उसकी वेशभूषा को लेकर, उसके उठने बैठने को लेके। अगर वो घरेलू घरेलू महिला है तो एक तरह का stereotype उसे लेकर चलता है। आ, या अगर विवाह से बाहर उसका कोई संबंध है तो उसको लेके कुछ stereotypes होंगे। अवेलेबल महिला वो किसी के भी साथ सो सकती है, इस तरह की बहुत सारे विचार उन महिलाओं के बारे में व्यक्त किए जाते हैं जो अपनी पसंद, अपनी चॉइस के कपड़े पहनना चाहती हैं और जीना चाहती हैं। लेकिन सोचने की बात यह है कि क्या कानून भी इस तरह की भेदभावपूर्ण भाषा और इस तरह के सामाजिक भेदभावपूर्ण व्यवहार के आधार पर कैटेगरीज बना सकता है? क्या इस तरह की बाइनरीज जिसमें एक पतिव्रता है और एक कुल्टा है, इस तरह की बाइनरी क्या कोर्ट भी बना सकता है? औरतें क्या करें क्या न करें, क्या इसकी भी कोई गाइडलाइन कोर्ट जारी कर सकता है? क्या एक व्यक्ति को, एक व्यक्ति जो स्त्री है, जो मनुष्य है, उसे अपनी पर्सनल चॉइसेस के लिए पनिश किया जा सकता है कि क्या कपड़े पहनती है, किस समय घर से बाहर निकल रही है? जैसा कि निर्भया के लिए बार बार कहा जाता रहा कि वो रात के आठ बजे अपने बॉयफ्रेंड के साथ फिल्म देखने गई थी, ऐसी लड़कियों के साथ यही होना चाहिए। इस तरह की बातें तमाम लोग करते हैं। क्या हमारे कोर्ट भी इस तरह की भाषा का इस्तेमाल कर सकते हैं? ये stereotypes क्या होते हैं? stereotype मतलब फिक्स्ड इमेजेस। किसी व्यक्ति को, किसी एक समुदाय को, किसी समूह को हम एक ख़ास तरह की इमेज में फिक्स कर देते हैं और उससे भिन्न उसका जो नज़रिया है, उससे भिन्न उस तरह की जो उसकी छवि होगी, हम उसे स्वीकार नहीं कर पाते। ये अक्सर पूर्वाग्रहग्रस्त होता है, अक्सर इसका कोई पुष्ट आधार नहीं होता। कह सकते हैं एक अंधविश्वास की तरह ये stereotypes होते हैं जिन्हें हम कुछ लोगों के लिए मान लेते हैं। जैसे लड़कियां कमज़ोर होती हैं या लड़कियां वनरेबल होती हैं या लड़कियों को बहकाया जा सकता है, हम उनकी अस्मिता को, आइडेंटिटी को स्वीकार नहीं कर रहे होते उस वक्त, हम उनकी एजेंसी को स्वीकार नहीं कर रहे होते हैं उस वक्त। जैसे एक प्रकरण जिसका जिक्र किया गया इस हैंडबुक में भी, 24 साल के केरल की लड़की जिसने अपनी पसंद से एक मुस्लिम लड़के से शादी कर ली थी, उसके पिता ने ये केस किया था कि मेरी बेटी को बहकाया गया है। और बड़ी अजीब चीज़ है कि 24 साल की लड़की को वनरेबल और कमज़ोर कहते हुए कोर्ट ने पिता के हक में वर्डिक्ट दिया था। ये और बात है कि सुप्रीम कोर्ट में जाकर ये वर्डिक्ट खारिज हो जाता है, लेकिन सोचने की बात यह है कि एक 24 साल की महिला सोच नहीं सकती, अपने लिए अपने लिए फ़ैसला नहीं ले सकती, अपनी मर्ज़ी से शादी नहीं कर सकती, वनरेबल है, कमज़ोर है, ये कहना किस तरह का stereotype उनके बारे में बनाता है। और ये कहना कि उसे, क्योंकि वो सोच समझ नहीं सकती तो उसे अपने माता पिता की मर्ज़ी से फ़ैसला करना चाहिए। इसी तरह के और बहुत सारे stereotype हमारी आम बातचीत में महिलाओं के खिलाफ प्रचलित हैं।
जैसे थोंग पहनना या किसी भी तरह के ऐसे कपड़े पहनना जिन जिनको कि समाज गलत निगाह से देखता है और उन कपड़ों के लिए महिलाओं को ही जिम्मेदार बताना कि उनका रेप तो होना ही था, या ये कहना कि रेप के बाद कोई महिला सो कैसे सकती है, उसे तो जीने की इच्छा ही नहीं होनी चाहिए थी। क्या ये तमाम बातें ये सजेस्ट करती हैं कि उसे मर जाना चाहिए था? ये कहना कि एक अच्छी औरत तो रेप से बेहतर मौत चुनेगी, तो क्या करना चाहिए, उसे कुएं में कूद जाना चाहिए? या ये कहना कि माँ बनना ही सब औरतों के जीवन की संपूर्णता है, ये एक stereotype है। ये कहना कि भारतीय औरतें पश्चिम की औरतों से अलग होती हैं और उस अलग के तमाम तरह के मानक बताए जाते हैं। ये भी कहा जाता है कि पश्चिम की औरतों के लिए जिस तरह से रेप सामान्य है, भारतीय औरतों के लिए नहीं है। ये एक तरह का stereotype है। ये कहना कि हमारी भारतीय महिलाएं तो ज़्यादा पवित्र हैं, ज़्यादा पतिव्रता हैं और विदेश में रहने वाली महिलाएं जो पश्चिमी महिलाएं हैं उनके कोई उनकी कोई मर्यादा नहीं होती, इस तरह की तमाम बातें ख़ास तरह के stereotype और क्लासिफिकेशन करती हैं महिलाओं का। मुझे स्वामी विवेकानंद की ये बात याद आती है जो उन्होंने अपने एक ख़त में अमेरिका से लिखी थी कि भारतीय औरतें तो पवित्र औरतें होती हैं, हमारी औरतें पवित्र औरतें होती हैं। या ये कहना कि अगर वो चिल्लाई नहीं है, उसने शोर नहीं मचाया, तो इसका मतलब वो रेप नहीं था, उसमें उसका कंसेंट शामिल था। आपको याद होगा एक जज का अपने ही कमरे में अपनी सेक्रेटरी का यौन उत्पीड़न करते हुए एक वीडियो अभी कुछ दिन पहले ही वायरल हुआ था और उसके बारे में भी तमाम लोगों ने यही कहा था कि तब क्यों नहीं बोली थी। इसकी कई वजहें हो सकती हैं कि कोई औरत उसी वक्त क्यों नहीं बोलती जब उसके साथ वो घटना हो रही होती है। कोर्ट ने भी अपने इस हैंडबुक में यही बातें लिखी हैं कि इस तरह के stereotypes पे यकीन करने की बजाय हमें ये स्वीकार करना चाहिए कि सामाजिकता की वजह से ऐसे बहुत सारे रीज़न हो सकते हैं जब महिलाएं उसी वक्त जब यौन उत्पीड़न हो रहा है नहीं बोल पाती। घर वालों का प्रेशर हो सकता है, समाज का प्रेशर हो सकता है और तमाम तरह की चीज़ें हो सकती हैं, डर, भय, जागरूकता का अभाव, बहुत कुछ। ये कहना एक तरह का stereotype है कि मर्द अपनी डिज़ायर कंट्रोल नहीं कर सकते, औरतें कंट्रोल कर सकती हैं। ये कहना एक stereotype है कि अगर कमज़ोर तरीके से किसी महिला ने ना बोला है तो इसका मतलब भी हाँ ही है। ये एक भयानक stereotype है कि औरतें झूठे मुकदमे करती हैं और ये तमाम तरह के stereotype इसीलिए समझना ज़रूरी है, इनको कॉम्बैट करना इसीलिए ज़रूरी है क्योंकि कोर्ट में जब इन इस सारी शब्दावली का इस्तेमाल वर्डिक्ट्स में किया जाता है तो समाज में एक बहुत मजबूत संदेश जाता है महिलाओं के ख़िलाफ़, महिलाओं की छवि के ख़िलाफ़। और जब इस तरह की भाषा का इस्तेमाल किया जाता है तो हम ये भूल रहे होते हैं कि भाषा कई तरह के विचारों को रीइंफोर्स कर सकती है, ऐसे विचारों को रीइंफोर्स कर सकती है जो असल में हमारे कॉन्स्टिट्यूशनल एथोस के ख़िलाफ़ हैं।
एक ऐसी भाषा को एनफोर्स कर सकती है जो क्रिटिकल, कानूनी ज़िंदगी में बहुत क्रिटिकल है। आखिर वर्ड्स, आखिर भाषा एक वैल्यू कैरी करते हैं और वो वैल्यू अगर लीगल ना हो तो एक दिक्कत की बात है, फिर वो अंधविश्वास और मिसोजिनी को पुष्ट कर सकते हैं। तो आइए जान लेते हैं कि इस सूची में ऐसे कौन से शब्द हैं जिनको आपत्तिजनक बताया गया है, जिनको stereotypes बताया गया है और उनको रिप्लेस भी करके दिया गया है। जैसे adulteress, affair, chaste woman, concubine, keep, mistress, easy virtue. Easy virtue ऐसी महिला जो किसी के भी साथ संबंध बनाने को तैयार हो जाए, या फिर फॉलन वुमन, हार्लट, ऐसे तमाम शब्दों की जगह कोर्ट ने वुमन शब्द इस्तेमाल करने की हिमायत की है। इंडियन वुमन और वेस्टर्न वुमन का जो क्लासिफिकेशन किया जाता है उसकी जगह भी सिर्फ वुमन बोलने के लिए हिमायत की गई है। सिडक्ट्रेस, सिडक्ट्रेस क्या होता है? ये ऐसी शब्दावली है जो महिलाओं के लिए अक्सर बहुत नेगेटिव कॉनोटेशन लिए हुए होती है। अडल्ट्रेस हो या सिडक्ट्रेस हो या स्लट या होर, इस तरह की तमाम शब्दावली की जगह महिलाओं के लिए सिर्फ वुमन शब्द इस्तेमाल करने की हिमायत की गई है और ये बहुत क्रांतिकारी है। एक महिला को केवल एक महिला की तरह देखना चाहिए, उसके नाम के आगे इस तरह के कॉनोटेशंस जो नेगेटिव हैं, उसके नाम के आगे इस तरह के एडजेक्टिव जो लगभग गालियों की तरह हैं, नहीं इस्तेमाल किए जाने चाहिए। ये कोर्ट के वर्डिक्ट की भाषा में स्वीकार्य नहीं होने चाहिए। ऐसे ही वुमन ऑफ लूज मॉरल्स या प्रोमिस्क्यूअस वुमन, स्लट या करियर वुमन, न केवल महिलाओं के लिए केवल वुमन शब्द के इस्तेमाल पर जोर दिया गया है, बल्कि सेक्सुअल ओरिएंटेशन यानी तमाम जेंडर्स के साथ जेंडर भेदभाव करने वाले शब्दों के आ, को छोड़ देने की बात इसमें की गई है। सेक्सुअल ओरिएंटेशन को ध्यान में रखते हुए बहुत सारे शब्द इस्तेमाल करने की बात की गई है, जैसे कि बायोलॉजिकल सेक्स या बायोलॉजिकली मेल या बायोलॉजिकली फीमेल बोलने की जगह ये कहना चाहिए सेक्स असाइंड एट बर्थ या ट्रांसजेंडर या क्रॉस जेंडर। इसी तरह जो एक केस जिसके बारे में हमने पहले भी चर्चा की और इस हैंडबुक में भी वो शामिल है कि किस तरह से कोर्ट के वर्डिक्ट में ही जज ने एक पत्नी के लिए ड्यूटीफुल वाइफ जैसा शब्द इस्तेमाल किया, तो हाउस वाइफ की जगह हाउस मेकर होना चाहिए और ड्यूटीफुल वाइफ या चेस्ट वाइफ ऐसे तमाम शब्द जो सजेस्ट करते हों कुछ किसी के बारे में, इनका इस्तेमाल करने की बजाय केवल वाइफ कहना पर्याप्त होना चाहिए। एक और शब्द है सूची में लेडी लाइक।
इस शब्द पे मैं अक्सर भी वैसे भी बातचीत बहुत करती रही हूँ। लेडी लाइक मतलब क्या है, एक औरत को कैसा व्यवहार करना चाहिए। हिंदी में अक्सर इसके लिए स्त्रियोचित व्यवहार या स्त्रियोचित भाषा ऐसा कहा जाता है, ऐसा प्रयोग किया जाता है। ये स्त्रियोचित क्या है, स्त्री के लिए क्या उचित है, ये कौन तय करता है, इसके मानक कौन बनाता है? तो इसे छोड़ देना चाहिए। लेडी लाइक क्या है, लेडी लाइक क्या नहीं है, बल्कि एक प्रॉपर एक्सप्लेनेशन होना चाहिए। एक महिला, एक किसी भी जेंडर के व्यक्ति के बर्ताव के लिए एक प्रॉपर डिस्क्रिप्शन होना चाहिए, बजाय ये कहने के कि, कि ये लेडी लाइक है या ये जेंटलमैन लाइक है। ऐसे ही एक मज़ेदार शब्द है मैरिजेबल एज। हम आम बातचीत में इस शब्द का बहुत इस्तेमाल करते हैं कि लड़की शादी के योग्य हो गई है, लेकिन क्या कोर्ट भी अपने वर्डिक्ट में एक लड़की की उम्र के लिए मैरिजेबल एज जैसा इस्तेमाल कर सकती है, बजाय ये कहने के कि वो लड़की आ, शादी की लीगल एज एक्वायर कर चुकी है। तो यही सजेशन इसमें दिया गया है कि शादी योग्य आयु जैसा कुछ नहीं होता, कहना चाहिए a woman who has attained the legal age required to marry. ऐसे ही प्रोवोकेटिंग ड्रेस, उकसाने वाले कपड़े, उकसाने वाले परिधान, ये क्या होते हैं? किसको उकसाना और किन कपड़ों से उकसाना? इसको भी खारिज करके केवल ड्रेस, परिधान शब्द इस्तेमाल करने के लिए कोर्ट ने यहाँ नसीहत दी है। एक और महत्वपूर्ण बात है इसमें, आ, ये हैंडबुक साफ कहती है कि सर्वाइवर या विक्टिम, एक महिला अपने लिए इनमें से कौन सा शब्द चुनना चाहती है ये वही तय करेगी, हम नहीं बताएंगे कि वो विक्टिम है या वो सर्वाइवर है। ये तमाम ऐसे शब्द हैं जो stereotypes, ख़तरनाक किस्म के stereotypes औरतों के लिए बनाते हैं समाज में, और पुरुष से भिन्न जेंडर्स के लिए भी तमाम ख़तरनाक stereotypes बनाते हैं। इस हैंडबुक का इनिशियल ड्राफ्ट तैयार किया था जस्टिस मौसमी भट्टाचार्य ने, जस्टिस प्रतिभा सिंह और प्रोफेसर झूमा सेन ने। 30 पेज की ये हैंडबुक है जो न केवल ये सूची आपके सामने प्रस्तुत करती है जिसमें तमाम genderstereotypes को शामिल किया गया और उनका रिप्लेसमेंट भी दिया गया है, बल्कि ये जेंडर और सेक्स की परिभाषा को भी अलग-अलग करके बताती है। ये हैंडबुक तमाम तरह के stereotypes क्या होते हैं और रियलिटी क्या होती है, इसके भी कई सारे उदाहरण आपके सामने प्रस्तुत करती है। आ, मुझे केवल यही लगा कि इस पूरी लिस्ट में कुछ और शब्द भी शामिल होने चाहिए। जैसे आ, हिंदी में पति शब्द इस्तेमाल किया जाता है, पति का मतलब है स्वामी, मालिक। क्या हमारे पास ऐसे शब्दों के लिए भी कोई ऑल्टरनेटिव्स हो सकते हैं? उनके लिए भी सुझाया जाना चाहिए था। एक शब्द एक वर्डिक्ट में इसी हैंडबुक में मैंने देखा वर्जिनिटी या वर्जिन, इस शब्द को भी इस सूची में शामिल होना चाहिए था, क्योंकि ये भी काफ़ी आपत्तिजनक शब्द है। वर्जिनिटी लूज़ करना या वर्जिनिटी क्या होती है, क्या ये जो मिथ्या धारणा है, इसको कोर्ट के वर्डिक्ट में शामिल किया जाना चाहिए। तो मुझे लगता है ऐसे भी कुछ और शब्द हैं जो सूची में शामिल किए जा सकते थे। ये भी बहुत ज़रूरी चीज़ है कि ये शब्दावली सिर्फ जजेस को सुझाने के लिए नहीं है, केवल उनके लिए एक तरीका नहीं है कॉम्बैट करने का genderstereotypes को, बल्कि ये शब्दावली पुलिस के लिए भी बेहद ज़रूरी होनी चाहिए जब वो शिकायत दर्ज करें या जब वो लोगों से बात करें। ये शब्दावली वकीलों के लिए ज़रूरी होनी चाहिए जब वो कोर्ट में जिरह करें, क्योंकि इसी तरह की शब्दावली का इस्तेमाल करके किसी को सिडक्ट्रेस बोल के, किसी को अडल्ट्रेस बोलकर, किसी को होर या स्लट बोलकर, किसी को वेश्या बोलकर, इसी तरह से दलीलें देने की कोशिश की जाती हैं। इसलिए वकीलों को भी ये सीखना चाहिए। आम प्रयोगों तक में भी मुझे लगता है कि हमें इस शब्दावली को अब बदलने की तरफ अग्रसर होना चाहिए, क्योंकि ये वो समय है जब हम पर्याप्त stereotypes का इस्तेमाल अपनी भाषा में कर चुके हैं और उन तमाम stereotypes को अपने सामने टूटते हुए भी देख चुके हैं। हमारे सामने ऐसी महिलाएं हैं जो जज हैं, ऐसी महिलाएं हैं जो सेना में ऊंचे ऊंचे पदों पर हैं, ऐसी स्त्रियां हैं जो अपने तमाम पिछले stereotypes को तोड़कर बहुत आगे बढ़ चुकी हैं। ऐसे में भी जब ये बार बार कहा जाता है कि महिलाएं घर के काम करने के लिए ही लायक होती हैं या महिलाएं ये प्रोफेशन नहीं ले सकती हैं, वो प्रोफेशन नहीं ले सकती, या महिलाओं के चरित्र पर बार बार कुछ उनके लिए ख़ास शब्द बनाए जाते हैं, निर्मित किए जाते हैं, उनके लिए ख़ास तरह की सोच जो नेगेटिव है वो निर्मित की जाती है, ये समाज को पीछे की तरफ धकेलना है। मुझे लगता है कि सबसे मुश्किल है इसका हिंदी फिल्मों में बदलना, लेकिन जब कानून में बदलाव होंगे, जब ऊपर से बदलाव होंगे, तो ये पुलिस तक भी आएगा, ये समाज तक भी आएगा, और फिर जैसा आप चाहेंगे वैसा ही हिंदी फिल्मों में, उनकी भाषाओं में भी ये चीज़ों को बदलना पड़ेगा। बहुत शुक्रिया। देखते रहिए टीसीएच पर मेरा शो feminism वाला एफ।